गूरु दीपक, गूरु चांदनों, गूरु बीन जोरु अन्धा, पलक नविसरू, तुम हने, गूरु मुझ प्राणि आधा, बाता, पलक अन्धा, गूरु बीन जोरु दीपक, गूरु अन्धा, य। अचार्य प्रवश्री पाश्री चंदर जी मारता, एसु जे इन सम्नी माल्ग के प्रारम करता अनुपी हां ह्यान प्रणेता प्रवश्री प्रभावक मेरे जीवन उत्था रहे, पुझ्य गुर्देव डॉक्टर से पदम संदर जी मारता को वंदन करते वे कभी गुरु भग गुर्देश क्या अग्या है, आत्म बंधु, अनन्द ज्यानी अनंत दर्शी, सिर्थंक प्रभु महमित तोमी ने अपने छदमस्त अवस्ता में बारा वर्ष तेरा अक्वाडेक तपश्या कीती, बंधु, आशारे संब्राष पुझ्य श्री जैमन की मरसाविप, अपने स यम काल की अंदर, खुब तपश्या, तोला वर्ष एकांत, दो वर्ष बेले-बेले की तपश्या, तीन वर्ष तेले की तपश्या, पांच वर्ष पंचोले की तपश्या, चालिस अठाईया, बीस मास्थमन, दस ज्वी मास्थमन, वर्दमान आमिलतप, इस थरह से बड़ी बड़ी तपश्या की है बंदू तपश्या करने के लिए शरी नहीं तपश्या करने के लिए वहाँ पे मनोबन चाहिए मन रड़ होना चाहिए तो तपश्य तहश में हो जाती है जही ने धरम के अंदर तपश्य का बहुती महत्व पून बताया वहाँ पे कर्म नुजरा का कारण है जो सादक जनम मरन कर रहा है संसार के अंदर साथ में दो साधन जुड़े हुए है एक भाईय साधन और एक अभियंतर साधन बंदू भाईय साधन के अंदर शरीर को लिया गया है और अभियंतर साधन के अंदर मन को लिया जा सकता है तपश्य के ज्वारा साधक शरीर को तपाता है मन को तपाता है मन के विकार को तपाता है मन को निर्मल और शुद बनाता है कूर्व उपांची तो करंक होते हैं उन कर्मों को समूल नाश करने के लिए एक साधन बताया है तब तब किसे कहते हैं तब यानी तव यानी ततकाल पा यानी पवित्र जो ततकाल पवित्र हो पंची के उपर जब धूल लग जाती है उसको उड़ना है तो वो क्या करेगा पंची अपने पंकों को जाड़ेगा बंदू यहां करम को जाडने का क्रिया है वहाँ तप तपशिय दो पार्य करती है एक है वहाँ पे आत्मा को उज्वल बनाती है बंदू एक तो तपना और एक प्रकाशित करना जो आत्मा को उज्वल बनाती है जैसे कि अगर सोना को शुद बनाना है तो उसको क्या करना है अगनी में तपाना पड़ता है जब वो अगनी में तपती है तब वहाँ सोना शुद बनता है और एक शरीर के अंदर उर्जा पैदा करती है या प्रकाश देती है। बंदू जग आत्मा को तपाना है तो शरीर को क्यों तपाया जाता है? एक प्रश्न खड़ा हो सकता है। क्यूंकि बीना शरीर को तपाए वहाँ आत्मा तप नहीं सकती है। उधारन के तोर पे जैसे की तोना को सपाने के लिए वहाँ पे अग्मी साधन है बंदू दूद को गरम करना है तो दूद गरम करने के लिए वहां मेट्रिल के आउशक्ता होती है भाजन के आउशक्ता होती है अगर बिना भार्जन, डूत को अगर अभ्यास के उपर डाल सकते हो क्या, नहीं डाल सकते हो, वहां डूत भस्मु हो जाएगा कि किसी प्रकार बंदूओ शरीर को तपाए वगर आत्मा तप नहीं सकती है, तपश्या क्यू करनी क्याएं, आत्मा शिद्धी के लिए तपश्य कि जाती है वहां पे तपश्य स्व इच्छा से की जाती है अपने इच्छाउं का निरोध करने के लिए बंदू किसी सादक को अगर आप सोर्ष करोगी कि तपश्या करना है अगर उसकी इच्छा होगी और वह सहच पूर्वक का तपश्या करेगा तो उसको लावती प्राक्त होगी उसके कर्मों की निर्जुरा होगी लेकिन अगर उसने अपने इच्छास के सह से तपश्या नहीं की किसे ने के दिया जबरदस्ती कर दिया और उसने तपश्या कर भी ली बंदू वहाँ पे ताइम गिंता जाएगा कि ये दिन पूरा कब कैसे होगा और वहाँ पूरे समय टीवी देखने में खेल कूद्मे में अपने समय व्यतित कर लेगा क्योंकि अपने मन से वहाँ ये तपश्या नहीं की है किसी के कहने पर वहाँ forcefully उसने की है बंदू वहाँ बेचे नहीं रहेगा कि कब सुबह होगी कब नवकास्ती आएगी और कब मैं वहाँ पार्ना करूँ जहाँ पे भरजन करने का समय रहेगा वहाँ पे जब तप करने का समय रहेगा उसकी जगह पे उसको भोजन याद आएगा क्योंकि वहाँ पे स्वखी इच्छा से नहीं की जाए तप है बंदू वहाँ जो स्वदक स्वखी इच्छा से करता है तो वहाँ पे वांची खलाप की प्राप्ती होती है पांच आचार बताए उसमें एक आचा है तप आचार दस एती धनम के अंदर एक बताया है तप बंदू आहार छोड़ने के छे कारण बताए गए जब भयंकर रोग की उत्पति होती है उसमें आहार छोड़ा जाता है बंदू आचार जाता है और ब्रह्मच्वरे की रक्षा के लिए आहार छोड़ा जाता है प्राणी दया, जीव दया के लिए आहर छोड़ा जाता है और तब के कारण से भी आहर छोड़ा जाता है संथार आप लेता है इंसान जब अंतिन समय के अंदर उससे में भी आहर छोड़ा जाता है तो जो आहार छोड़ने के छे कारण बताये है उस छे कारण के अंदर एक तपश्वा भी कारण बताया गया है बंदू जो तप है वो जनम जनम के ताप को मिटाने वाली हैं तीन शब्द आते हैं तप, ताप और संता तप जो कर्मों को श्याई करता है ताप, ताप यानि अब किसी को बुखार आ गया वो क्या करेगा वो डॉक्टर के पास जाएगा डॉक्टर वहाँ पे डवाई यह दे देगा फिर वो उस डवाई को ले लेगा समय समय पर वापस बुखार ठीक हो जाएगा लेकिन वापस खुखार आया तो वो वापस डॉक्तर के पास जाएगा तो यह ताफ है जो खुखार को भी ताव कहते है गुजराती भाषा में और यह ताफ बंदू यह जो ताफ है इस ताफ को जनम जनम के लिए मिताना है वहां मिटाने के लिए एक सादन है तक किसी वेक्ति कोई वेक्ति दुखी है और उस दुख को दूर करने के लिए वो धरम कथा को सुनेगा उपदेश को सुनेगा वहाँ कुछ समय के लिए उसका दुख दूर हो जाएगा तो वहाँ पे वहाँ बुखार के समान है लेकिन जनम जनम के लिए जो दुख आया हुआ है तो यम के कारण से जो ख्रिये किया है उस दुख को मुक्ती पानी के लिए उस दुख्कों से हमेशा के लिए छुटकर पानी के लिए बंदुओ ऐसी दवा को लेना है जिस दवा के कारण से कुना वहाँ पे ना मुखार आये और ना कोई दुख आये एक नगर के अंदर राजा और उस नगर में आचारिय और छिश्य समूदय आये वेते राजा उनकी सेवा में जाता है खुब अच्छी सेवा करता है एक मैने वहाँ पे रहे और जब समय पूरा हो गया तब आचारिय भगवन तो और उनके शिश्य समूदय वहाँ से भियार करते राजा के मन में विचार आया है कि ये नगर बहुत बड़ा है अगर मुनी भगवन तोंको कुछ हो जाए तो यहाँ पे वेदराजी भी है किन्तु परन्तु हो भी जाएगा तो भी डॉक्टर्स की सुविदा भी है तो इलाज भी हो सकता है लेकिन माहराजी यहां से विहार करके जाएंगे और जंगल में कोई सुविदा नहीं है तो इससे अच्छा मेरे पास जो वेद्य है उन वेद्य को मुनी राज के साथ में भेज देता हूँ ताकि रस्ते में कोई डुविदा आ जाए रस्ते में कोई प्रॉब्लम आ जाए तो वेद्य जी संभाल लेंगे ए सोचकर वहां राजा एक अपने वेद्य जी को मुनी राज के साथ भेज देते हैं बंदू जब मुनी राज के साथ गए एक दिन व्यतित हुआ दो दिन व्यतित हुआ आचारी भगवन ने उस वेद्य जी के पास कोई शिकाइश नहीं थी इस तरह से करते करते पूरा एक मैना हो जाता है वेद्य राज जी ने सोचा क्या बात है क्या मुनी राज के पास पहले से कोई अउशदी है या उनको कोई तकलिफ हुई होगी उन्होंने बताया भी नहीं होगा वेद्य राजी के मन में शंका आजाती है तो वहाँ पे उस शंका को समधान करने के लिए वहाँ पे आचारी या माहराजी कोई पूछ लिया कि भगवन मैं आपसे प्रेश्न पूछना चाहता हूँ मैं एक मैने से देख रहा हूँ आप मुझे कुछ भी नहीं बोल रहे हो किसी प्रकार की आउशदी ना मांगी और नहीं किसी प्रकार का रोग बताए आपके पास ऐसी कौन सी दवा है वहाँ वेदराजी भी कहता है कि मेरे पास तो सभी तरह के जो भी रोग है अलग-अलग रोगों के अलग-अलग दवा है तब मुनिराज ने कहा तुम्हारे पास तो अलग-अलग रोगों के अलग-अलग दवा है लेकिन मेरे पास तो सभी रोगों की एक दवा है तब वहाँ वेदराजी ने पूछा ऐसी कौन सी दवा है वो मुझे भी दे दिजिए ताकि मैं अपने पेशन को दे सकता हूँ इतनी सारी दवाया मुझे रखने की जरुरत नहीं पड़ेगी। आचार्य भगवन ने कहा वहाँ देने की चीज नहीं है वहाँ पे करने की चीज है बंदूओ तब एक ऐसी चीज है जो रोगों को भी मिठा सकता है शरीर के अंदर जो वेदना है वहाँ पे भी ठीक कर सकता है किसी व्यक्ति को अगर इंड़ाजिशन की प्रोब्लम हो जाती ह जब खाना खाया और वह खाना पचा नहीं और वहाँ पे अजीन हो जाता है उस समय सादक उस दिन पूरे दिन में गरम पानी का सेवन करते हुए अगर वो अहार को त्याग करता है तो उसका जो इंड़ाजिशन की प्रोब्लम है जो अजीन की समस्या है वहाँ दूर हो जात है वह मुखार वह दो प्रकार के ताव बताए गए है एक इशारिविक ताव और एक मानसित्त बंदू कोई व्यक्ति ऐसे भी होते हैं कहते हैं कि हमने जीवन भर कोई दवाई नहीं ली है किसी प्रकार का कोई प्रोब्लम नहीं आई है तब माराज ने कहा अच्छी बात है तुमारे शरीर के अंदर वो शमता है वो ताकत है लेकिन वहाँ व्यक्ति कहता है कि शरीर में तो कोई तकलीश नहीं हाई लेकिन घर के अंदर छोटी बव आ गई है उसके कारण से बहुती तकलीश हो रही है वहाँ पी कहना नहीं मानती है अपनी मनमानी करती है खुब कुछ के देते हैं समझा भी देते हैं और थोड़ी सी आवाद उन्ची भी अगर कर देते हैं तो वह सीरा पुलिस कंप्लेंड का शिकायद करती है और दर्ज के केस में वहाँ पे शिकायद करती है बंदू वह व्यक्ति कहता है कि शरीर का कोई दकलिफ नहीं लेकिन मांसिक तन चाहिव है यह बीसे क्या है दल बंदू अले जो ता है जो सोयं को भी हानिकारिक है और दूसरों के ले भी हानिकारण को तीसरे है संद्ग संद्ग पैनि मोह को वर्स्यवुत होकर नh yupि अन्वरत करना और अधात वासीथ फल नहीं देता है केवल मास खमन करना ही तपश्या नहीं होता है मास खमन जो सादक कर सकता है तो वहां उसको ये भी ध्यान रखना कि मैं रात्री भोजन का भी फ्याग करूँ नवकास ही करना वो भी एक तप होता है केवल अठाई करना ही तप नहीं होता है बंदुओ बड़ी बड़ी तपश्या इतप नहीं होता है छोटी छोटी तपश्या भी वह तप कहा जाता है मुनी आसकरण जी छोटी सालू अंधना में कहा एक एक मुनी वर रसना त्यागी एक एक ज्यान भंडार रे एक एक वया वच्छिय वेराजी जेना उनानों नहीं पार रे प्रानी एक एक रसना को त्याग कर देते हैं जो ज्यान का अर्जन करते हैं जो स्वार्थ्याई करते हैं जो सेवा करते हैं वो भी क्या बताया है तब कि श्रेणी में बताया गया है छे प्रकार के जो तफ है वहाँ भाई ये तफ है और छे प्रकार के तफ अभियंतर तफ है टोटल बारा प्रकार के तफ बताये गया है सबसे पहला आता है अंशन अंशन यानि दावकार सी लेकर फोर सी उपवास जो भी तपशा करते है वह अंशन की स्ट्रेणी में आता है अगर किसी को अगर उपवास नहीं होता है तो वहाँ पे कुछ घंटे के लिए वह अनकर प्याग कर सकता है जैसे एक बजे उसने गोजन ग्रहन कर लिया उसके बाद वापस पांच बजे अगर गोजन ग्रहन करेगा तो एक से पांच बजे के बीछ में जो टाइम पिरियर एक चार घंटे का वह चार घंटे को आहाल का थ्याग करना वो भी क्या कहा गया है अंशन कहा गया है बंदू अंशन के अंडर एक अल्पकालिक अंशन होता है जो नियमिक समय के लिए त्याग किया जाता है और एक अंशन होता है वहाँ पे जीवन परियंद के लिए होता है जीवन परियंद के लिए जो अहर का त्याग करते हैं उसको संधारा कहा जाता है तो जो अंशन होता है वहाँ पे उपवाज से लेकर जो तपश्या होती है बंदू किसी किसी को शुगर की प्रॉबलम होती है किसी किसी को डायबेटीस की प्रॉबलम होती है मन के अंदर बहुत भावना होती है कि मुझे तपश्या करना है लेकिन मैं कर नहीं पाता हूँ लेकिन भोजन करने के बाद भी उसके बाद जो उसके खाने की time period होता है उसके अंत्राल में अगर वो पच्छपान ले लेता है वो भी अंशन की श्रेणी में आ जाता है क्यूंकि उस time period के अंदर इसने अहार को छोड़ा है दूसरा आता है उनोदरी उनोदरी यानि भूख से कम खाना क्या आप भूख से कम खाते हो कोई कोई है चो भूख से कम खाता है और कुछ लोग ऐसे होते हैं भूख यानि पेट भर जाता है लेकिन अगर सामने वालों ने अगर के दिया यह आपकी फेवरेट ठीक है आप क्या करो एक कवा और खालो तो वो क्या करेगा खा लेगा बंदू वो खा भी लेगा लेकिन अगर और ठाम दोगे तो भी वो खा लेगा क्यूंकि वहाँ पे उनुदरी नहीं किया भगवान माहवी स्वामी ने कहा जो सादक उनुदरी कर लेता है तो बेटी कोई समस्या नहीं आती बुक से कम खाओगे तो शरीर भी स्वास्त रहेगा और अगर शरीर स्वास्त रहेगा तो आपका मन भी स्वास्त रहेगा उपवास करना बहुत आसान है मरसा के पास आओगे और कैदो कि मरसा उपवास पच्चकादो और पच्चकाण भी ले लोगे और दिमाग में फीर हो लें जब भाने में जब भोजन आता है उस भोजन को नियंत्रिक करना उसको कंट्रोल करना मुश्किर हो चाता है। इसलिए बंदवु उन्हों तरी वी एक तप्प बताया गया है जो भूँक से कम खाना। शरीर निरोगी होगा, तो मन भी निरोगी होगा और मन निरोगी होगा, तो धरम भ्यान भी अच्छी तरह से हो सकता है। बंदुू। तीसरा है बिक्षर शरीर, जो मुनिराज होते हैं, 42 दोस्त को टाल कर वहां गोश्री लेके आते हैं। और शाविक शाविका के लिए जो भाणे में चीज आती है वहाँ संभव पूर्वक खाविन ऐसे नहीं कि ये चीज भाती है ये चीज नहीं भाती है वहाँ पे राग देश नहीं रखते हुए संभव पूर्वक जो भी भोचन आता है वहाँ पे चलाने के लिए वहाँ पे अहर ग्रहन किया जाता है उस सोच से संभव पूर्वक भोचन कर लेते हैं तो बंदुओ, जहां पर राग देश की ग्रंतिया नहीं होगी, तो वहां पर कर्मों का बंद नहीं होगी, तो सबसे पहला आता है अंशन, दूसरा है भुनोदरी, तीसरा है पिक्षपरी, बंदुओ, आज तो घड़ी के अंदर समय हो गया, अब आगे और कौन-कौन से सब क के प्रकार बताए गए, जैसे जैसे आपको आनन की प्राप्ति होगी, मैं अपने शब्दों को यहीं पर विराम दूँदू.